आज ही डाउटनेट आप डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बाईलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो हमें गेवन है कि एक कंपनी इलमेंटरी लिमिटेट उसने इश्यू के 5,009% बेंचर जिनका फेस वेल्यू है 100 एच प्रीमियम आफ 20% तो उसने 100 रुपीज के डेंचर 120 रुपीज के इश्यू करें जिसमें 50 रुपीज अप्लिकेशन पर देना है और जो बैलेंस से बैले पर दो नह ritual हमें जनल से पास कर नीयाए वर्था आभव तो जो फूल powininी उसमेंμέंटिशii होगी उसमें में ऐस्यू हुं अप्लिकेशीं होगा तो हम बैक अकॉंन को खरता हैं डेविट बैंक अकाउंत मेंधू कितना पैसे डेविट करेंगे बैंक अकाउंट में डेबिट करेंगे, 5000 शेर्स इस्यू की हमने 50 रुपीज ऑन अप्लिकेशन है, तो 5000 इंटो 50, 5000 इंटो 50, हमें रिसीव होंगे, 5 इंटो 5, 25, 25, 1234, 1234, 250,000 र्रुपीज हमें रिसीव होंगे, बैंक अकाउंट में,rama लाग 50,000 और जब हमें 2,50,000 रुपीस रिशीव हुए हैं फॉर द अप्लिकेशन मनी अब हमें जो शेर्स हैं अलॉट कर देंगे तो हम करेंगे इसमें इसके जो एंट्री होगे अलॉट्मेंट अफ शेर्स की होगी डिबेंचर अप्लिकेशन अकाउंट डेबिट डेबेंच सब्सक्राइब करते हैं तो हमारा अलॉट्मेंट बनी है तुमने अलॉट कर दिया है नाइन परसेंट डेबेंचर से 5,000 शेर्स और 50 हमें रिशीव हुआ था अन्द अप्लिकेशन मनी अब नेक्स करते हैं डियू करते हैं जो हमारा अलॉट्मेंट मनी है बालन्स उसमें पर यूँ होगा और अलॉट्मेंट बालन्स भी ना तो इसमें करते हैं डिवेंचर से लाट मेंट अकौंट डे मेंट डे डियूट डे अंहीं अलॉट्मेंट ऑप हम देवेंट करेंगे किटना रुपी हम 5,000 न्टो शेवींटी तो इसमें जु रिमेंइनिंग पैस होग इसमें डेबिट करेंगे 5000 x 70 आता है यहां पर हम लिख देते हैं ब्रैक्ट में 5000 शेर्स हैं और इंटो 70 तो हमारे पास हाते हैं 350,000 रूपीज तो 9% डेबेंचर्स तो 9% डेबेंचर्स तो लाग 50,000 रूपीज तो लाग 50,000 रूपीज और 2 जो रिमेनिंग है 9% डेबेंचर्स की बाद आता है Securities Premium Reserve तो Securities जो हमारा premium का पैसा है और premium account में क्रांवर कर देते हैं तो Securities Premium Reserve यहां पर आता है 1 लाग रूपीज तो तो टूटल 3,50,000 रूपीज हमें डेबेंचर्स अलाट्मेंट के रिसीव हुए हैं तो debentures allotment में हमारे वैसे 2,50,000 due होते हैं तो हमने 9% debentures में transfer कर दिये और 1,00,000 रुपीज हमने securities premium reserve account में credit कर दिये अब next entry पर आते हैं next में हमें जो हमारा allotment का money था जो हमने due कर रहे था वो receive होगा तो हम उसके receive के entry करता है नमबर 4th entry तो मैं receive हो रहा है cash account और bank account debit करते हैं तो bank account debit 3,50,000 रुपीज receive होंगे क्योंकि मैं 3,50,000 रुपीज due कर रहे था और debentures allotment to debentures allotment account को हम करते हैं credit to debentures allotment account to debentures allotment account 3,50,000 रुपीज 3,50,000 रुपीज तो हमने bank account में debit की 3,50,000 रुपीज और debentures allotment account में credit के हमने 3,50,000 रुपीज तो हमारा यहां पर illustration है यह हमने complete कर लिए एक बार और हम करते हैं से revise हमने क्या क्या किया है हमने दिया था कि lemon tree limited ने issue के 5,009% debentures 100 इच का एक debentures है उस पे हमने issue के 20% premium पे तो 20% होता है 100 रुपीज पे 20 रुपीज तो 21-20 रुपीज का हमने एक debenture issue किया है और application 50 रुपीज पे करने है और allotment balance पे करने है तो balance आता है 120-50,70 रुपीज का application receive for the debentures issued and also the amount due on allotment हमें general entries तो हमने पहले जो हमें application money receive 5,000 debentures पे 50 रुपीज का वो receive करने के entry करी bank account debit to debenture application फिर next हमने debenture application and allotment जो हमने money receive के है हमने debentures allot कर दे 5,000 debentures allotment के entry करी फिर हमने allotment पर नहीं को due करा और जो हमारा extra रुपे थे 20 रुपीज और share extra था 5,000 into 20 वो हमने securities premium reserve में transfer कर दिया और जो हमने debenture allotment due कर रहा था उसके हमें पैसे receive हुए bank account debit के हमने 3,50,000 रुपीज जो हमें receive हुए है तो debentures allotment account 3,50,000 रुपीज तो यहाँ पर हमारी जो general entry यह complete होती है और यहाँ पर question भी मारा पूरा complete होता है तो okay guys thank you